हेलो वेलकम फ्रेंड, एक बार फिर स्वागत है आपका Study Heights पर। मैं हूं के एस तोमर। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे इग्नू के MBA प्रोग्राम के बारे में, बिकॉज काफ़ी स्टूडेंट ये जानना चाहते हैं कि इग्नू के MBA प्रोग्राम के लिए क्या एलिजिबिलिटी है, क्या क्राइटेरिया होगा, क्या उसकी फ़ीस होगी। तो वो सारी बातें आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं, क्योंकि इग्नू ने MBA प्रोग्राम के लिए एप्लीकेशन फॉर्म ओपन कर दिए हैं। सो, इसी के रिगार्डिंग ये वीडियो आपके लिए मैं लेके आया हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो IGNOU MBA की जानकारी जानने के लिए आपको चलना होगा इग्नू की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जो कि है W W W dot IGNOU dot A C dot in. जैसे ही आप इस वेबसाइट पर आएंगे, इस वेबसाइट पर आने के बाद आप यहाँ पर अलर्ट सेक्शन में अगर देखेंगे तो अलर्ट सेक्शन यहाँ पर लेफ्ट साइड में आपको मिलेगा। यहाँ पर आपको न्यूज़ एंड अनाउंसमेंट सेक्शन में जाना होगा। इस सेक्शन में अभी ये नोटिफिकेशन दिखाई दे रहा है क्योंकि अभी अपडेट हुआ है, बट हो सकता है कुछ दिन बाद ये नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर ना दिखाई दे। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है IGNOU announce admission to MBA and MBA banking and finance for July 2021 session. So ये लिंक अभी यहाँ पर अवेलेबल है, बट कुछ दिनों बाद ये लिंक यहाँ से चला जाएगा। सो इसके लिए मैं आपको प्रॉपर आपको लेके चलूँगा जहाँ पर आप डायरेक्टली पहुँच सकें, चाहे यहाँ पर अपडेट हो या ना हो। सो एक बार मैं आपको यहाँ पर क्लिक करके दिखा देता हूँ कि यहाँ पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको क्या मिलने वाला है। तो जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं नेक्स्ट पेज पर रीडायरेक्ट हो जाऊँगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं 6 सितंबर पे ये अपडेट हुआ है, बट यहाँ पर अगर हम क्लिक करेंगे क्लिक here for details, तो क्लिक करने के बाद आप इस पोर्टल पर आ जाते हैं जहाँ पर आपको कोई इन्फॉर्मेशन डिटेल में नहीं मिल पाएगी, क्योंकि यहाँ पर प्रोस्पेक्टस डाउनलोड करने में आपको काफ़ी लंबा प्रोसीजर लगेगा, इसलिए मैं आपको डायरेक्ट लेके चलता हूँ। सो आपको यहाँ पर सिंपली पहले होम पर आना है। होम बटन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर स्टूडेंट सपोर्ट यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा, ये स्टूडेंट सपोर्ट का ऑप्शन है। यहाँ पर एक ड्रॉप डाउन मेन्यू ओपन होगा। जैसे ही आप जाएंगे तो यहाँ पर ड्रॉप डाउन मेन्यू में आपको थर्ड ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड्स का। इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आप डाउनलोड सेक्शन में आ जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड में काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, बट आपको यहाँ पर मैनेजमेंट प्रोस्पेक्टस वाले ऑप्शन पर ही क्लिक करना है। तो जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आप इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर मैनेजमेंट प्रोस्पेक्टस यहाँ पर दिए गए हैं और ये 10 सितंबर को अपडेट हुआ है, यानी 6 सितंबर के दिन इग्नू की वेबसाइट पे अपडेट आई थी कि MBA के एप्लीकेशन फॉर्म आ चुके हैं, बट, बट 10 सितंबर को ये यहाँ पर अपडेट किए गए हैं। उसके बाद यहाँ पर तीन प्रोस्पेक्टस यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। पहला जो प्रोस्पेक्टस है वो यहाँ पर MBA प्रोस्पेक्टस है 2021 से लेकर 2022 सेशन के लिए। देन उसके बाद सेकंड है post graduate diploma in management 2021 to 2022। Then उसके बाद थर्ड ऑप्शन है MBA B and F prospectus. तो आपको सिंपली यहाँ पर MBA prospectus 2021 to 22 पर क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद आपके सामने जो लेटेस्ट इग्नू का प्रोस्पेक्टस होगा MBA प्रोग्राम के लिए, वो डाउनलोड होकर ओपन हो जाएगा। ये आपके प्रोस्पेक्टस की पीडीएफ फाइल है, आप देख सकते हैं लिखा हुआ है स्टूडेंट हैंडबुक एंड प्रोस्पेक्टस, और यहाँ पर सेशन भी मेंशन किया गया है। तो अगर आप इस वीडियो को नेक्स्ट ईयर देखते हैं या कभी भी देखते हैं तो हो सकता है आपको नया प्रोस्पेक्टस मिलेगा यहाँ पर, और वहीं वही सेशन यहाँ पर मेंशन होगा जो सेशन चल रहा है। तो यहाँ पर सबसे पहले बताया गया है master of business administration MBA। यहाँ पर नीचे लिखा गया है कि A I C T E approved programme है। तो यहाँ पर पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस प्रोग्राम के बारे में मिलने वाली है, रिकॉग्नाइजेशन से लेकर कि इग्नू यूनिवर्सिटी कहाँ से रिकॉग्नाइज्ड है और क्या-क्या इसके पास सर्टिफिकेट्स हैं, वो सारी जानकारी आपको यहाँ से मिल सकती है। देन उसके बाद अगर हम नीचे चलते हैं, अगर हम जानना चाहते हैं इस प्रोग्राम की एलिजिबिलिटी को, तो आपको यहाँ पर इस पीडीएफ फाइल में नीचे आना होगा। अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो सारी चीज़ें आप डिटेल में पढ़ सकते हैं। मैं यहाँ पर थोड़ा जूम करके आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो सकें। यहाँ पर आप देख सकते हैं 3.0 पर आप आने के बाद यहाँ पर लिखा हुआ है MBA प्रोग्राम के बारे में। यहाँ पर आप थोड़ा सा यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर इसके साइलेंट फीचर बताए गए हैं। देन उसके बाद इसकी एलिजिबिलिटी यहाँ पर दी गई है। तो MBA करने के लिए इग्नू से जो एलिजिबिलिटी है वो यहाँ पर लिखी हुई है, pass bachelor degree of minimum 3 years duration with at least 50% marks, यानी कि आपके पास कोई भी बैचलर डिग्री होनी चाहिए जो कि 3 साल की कम से कम होनी चाहिए, क्योंकि काफ़ी ऐसे कॉलेजेस हैं जो ऐसी डिग्री कराते हैं जो 2 साल 1 साल में ही ग्रेजुएशन की डिग्री दे देते हैं, तो वो यहाँ पर वैलिड नहीं है। 3 इयर्स डिग्री ही आपकी वैलिड होगी जो जनरली होती है। यहाँ पर मिनिमम आपके 50% मार्क्स होने चाहिए आपके ग्रेजुएशन में, तभी आप MBA प्रोग्राम इग्नू के लिए एलिजिबल होंगे। बाकी जो रिजर्व कैटेगरी हैं S C, S T, O B C जो भी इग्नू के क्राइटेरिया में आती हैं, उनके लिए ये परसेंटेज 45 है, यानी कि 50 से 5% इसमें आपको रिलैक्सेशन दिया जाएगा उन सभी स्टूडेंट के लिए जो रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। देन इसके बाद इस प्रोग्राम की ड्यूरेशन के बारे में हम बात कर लेते हैं। तो इस प्रोग्राम की ड्यूरेशन यहाँ पर नीचे ही दे रखी है। यहाँ पर मिनिमम ड्यूरेशन 2 साल की है। आप इसे मिनिमम 2 साल में इग्नू से अपनी MBA कंप्लीट कर सकते हैं। और कोई स्टूडेंट अगर किसी कंडीशन से एग्ज़ाम नहीं दे पाता है तो उसके लिए यहाँ पर 4 साल का मैक्सिमम टाइम पीरियड रखा गया है, यानी एडमिशन लेने के बाद 4 साल तक आप अपनी MBA कभी भी इग्नू से कंप्लीट कर सकते हैं। देन यहाँ पर इग्नू के IGNOU MBA कोर्स के बारे में बताया गया है। सो यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं, यहाँ पर इस पैरा में लिखा गया है student will be allowed to register और re register 7 courses in a semester to enable them to register all the required 28 courses for the award of MBA degree in 4 semester, that is 2 years. यानी कि आपको 4 सेमेस्टर में ये कंप्लीट करनी होगी, एक साल में 2 सेमेस्टर आपको कंप्लीट करने होंगे, देन तब आप MBA इग्नू से कंप्लीट कर पाएंगे।
सो ये सारे रजिस्ट्रेशन की डिटेल आपको मैं काफ़ी वीडियोस में दे भी चुका हूँ। अगर कोई, अगर आपका डाउट हो तो आप उसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। देन उसके बाद बात करते हैं मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन की, तो किस लैंग्वेज में ये इग्नू कोर्स प्रोवाइड कराता है। तो यहाँ पर सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज है, तो इंग्लिश में ही ये आपको कोर्स पूरा पढ़ना पड़ेगा। देन उसके बाद नीचे चलते हैं और देखते हैं कि और क्या इन्फॉर्मेशन जो आपके काम की है। देन उसके बाद आता है प्रोग्राम स्ट्रक्चर, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बिकॉज बिना प्रोग्राम स्ट्रक्चर को जाने हुए आप किसी भी कोर्स को कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर इन्होंने बताया हुआ है कि यहाँ पर 28 कोर्स आपको मिलेंगे, साथ में जो इंक्लूड है यहाँ पर वो सभी भी यहाँ पर मेंशन किए गए हैं। सो इस प्रोस्पेक्टस को डाउनलोड करने के बाद ही आप इन सभी चीज़ों को केयरफुली पढ़ें ताकि आपसे कुछ चीज़ें मिस ना हो जाएं। देन आपको मैं बता दूं, अगर आपको ना पता हो कि इग्नू क्रेडिट सिस्टम फॉलो करता है, तो क्रेडिट सिस्टम बेस्ड ही आपका ये प्रोग्राम है। आपको हर सब्जेक्ट के कुछ ना कुछ क्रेडिट यहाँ पर दिए गए होंगे। सो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि फर्स्ट सेमेस्टर में आपको ये 7 कोर्स मिलेंगे जो यहाँ पर दिए गए हैं। सेकंड सेमेस्टर में ये कोर्स आपको मिलेंगे। इसी तरीके से अगर आप नीचे चलेंगे तो बाकी के जो सेमेस्टर हैं, थर्ड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर, उन सभी के कोर्स की लिस्ट यहाँ पर दी गई है और जो ऑप्शनल सब्जेक्ट हैं उनकी इन्फॉर्मेशन भी आपको इस प्रोस्पेक्टस में मिल जाएगी। देन यहाँ पर अगर हम नीचे आते हैं तो यहाँ पर एडमिशन प्रोसीजर इग्नू ने बता रखा है। एडमिशन प्रोसीजर इग्नू साल में 2 बार एडमिशन लेता है। हो सकता है कभी ये जुलाई सेशन में हो, कभी जनवरी सेशन में, तो चेंजेस इसमें होते रहते हैं, वो आपको इग्नू की वेबसाइट से अपडेट मिलती रहेगी। देन उसके बाद बात करते हैं प्रोग्राम फीस की, जो कि सभी स्टूडेंट जानना चाहते हैं कि इग्नू की mba की कितनी फ़ीस है। तो यहाँ पर टोटल फीस जो इग्नू के mba प्रोग्राम की है वो है 58,000, यानी कि अट्ठावन हज़ार रुपये आपको कंप्लीट फीस पे करनी होगी इग्नू से mba करने के लिए। और इसको पे करने का जो पैटर्न है वो यहाँ पर बताया गया है। आपको फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ सेमेस्टर में चौदह हज़ार रुपये पे करने होंगे, यानी कि फर्स्ट, सेकंड और थर्ड में चौदह चौदह करके आपको 3 बार ये पेमेंट करनी होगी। देन आपका जो थर्ड सेमेस्टर होगा उसमें आपको सोलह हज़ार रुपये की पेमेंट करनी होगी। देन आपकी 58,000 फीस कंप्लीट हो जाएगी। देन यहाँ पर नीचे बताया गया है कि किस तरह से इग्नू मार्क्स आपको प्रोवाइड कराएगा, वो सभी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर नीचे देखने को मिलेगी। तो आप यहाँ से सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं कि किस तरह से आपको मार्क्स प्रोवाइड कराए जाएंगे IGNOU MBA में। यहाँ पर मैं आपको शॉर्ट में और काफ़ी इजी प्रोसेस से बता देता हूँ कि जो आपके असाइनमेंट्स होंगे, क्योंकि इग्नू में असाइनमेंट सबमिशन का प्रोसेस कंपलसरी है, तो जो आप असाइनमेंट बनाकर सबमिट करेंगे अपने, उसका 30% वेटेज आपके मार्क्स में इंक्लूड होगा। और साथ ही साथ जो आपके टर्म एंड एग्ज़ाम होंगे, जो आपको एग्जामिनेशन देने होंगे, उसका 70% वेटेज होगा। यानी कि जो आपके असाइनमेंट्स हैं वो आपकी काफ़ी हेल्प करेंगे आपकी परसेंटेज इंप्रूव करने में। इसलिए आप जब भी अपने असाइनमेंट बनाएं तो उस पर काफ़ी फोकस करके बनाएं ताकि उसको आप, उसमें आपको मैक्सिमम मार्क्स आप ले सकें, देन जिससे आपकी परसेंटेज आगे जाके इंप्रूव हो सकती है। सो ये कंप्लीट एवोल्यूशन सिस्टम है इग्नू का, जो आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। देन उसके बाद यहाँ पर इन्होंने टर्म एंड एग्जाम के बारे में बता रखा है कि आपके एग्जाम कब कब होते हैं, कब आपको एग्जाम फॉर्म भरना होता है और क्या उसकी फ़ीस होती है। सो यहाँ पर इग्नू साल में दो बार एग्ज़ाम कंडक्ट करता है, जून और दिसंबर के अंदर। सो जो जून के एग्ज़ाम होंगे उसके लिए जो आपके असाइनमेंट सबमिट होते हैं वो फर्स्ट मार्च से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च के बीच होते हैं। उस दौरान आप अपने असाइनमेंट सबमिट कर सकते हैं। इसमें लास्ट डेट में चेंजेस होते रहते हैं, लास्ट डेट इग्नू एक्सटेंड भी कर देता है, बट जो एक्चुअल डेट है वो first March to thirty first March तक है। देन दिसंबर के लिए आपको फर्स्ट सितंबर टू थर्टी सितंबर तक असाइनमेंट सबमिट करने होते हैं। और जो आपके एग्ज़ाम फॉर्म की फ़ीस होती है आपको पर सब्जेक्ट दो सौ रुपये सब्जेक्ट के लिए पे करने होते हैं अगर आप इग्नू में कोई भी सब्जेक्ट का एग्ज़ाम देते हैं। नीचे आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा examination fees two hundred rupees पर theory course. Mode of payment, आप पेमेंट ऑनलाइन अपना एग्जाम फॉर्म भर सकते हैं, credit card, debit card, net banking से पेमेंट करके। नीचे यहाँ पर बताया गया है कि आपके स्टडी मटेरियल को आप तक कब पहुँचाया जाएगा, कब इसकी काउंसलिंग होगी, असाइनमेंट सबमिशन क्या होगा, सारी चीज़ों की इन्फॉर्मेशन आपको कंप्लीट इस प्रोस्पेक्टस में मिल जाएगी। बाकी अगर आप चाहते हैं मैं आपको बताऊं कि किस तरह से आपको एडमिशन प्रोसीजर फॉलो करना है या स्टेप टू स्टेप किस तरह से एडमिशन लेना है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। देन मैं उस पर एक डिटेल में वीडियो बना दूंगा जिससे आपको पता चल जाएगा कि किस तरह से आपको इस कोर्स में एडमिशन लेना होगा। अब बात करते हैं जो यहाँ पर सेकंड मैनेजमेंट प्रोस्पेक्टस दे रखा है, पीजी डिप्लोमाज इन मैनेजमेंट। इस पर अगर हम क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने पीजी डिप्लोमाज के जो सेट प्रोग्राम है उनका प्रोस्पेक्टस ओपन होगा, आप उसको यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर इसके अंदर ये चार कोर्सेज अवेलेबल हैं, post graduate diploma in human resources. ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर सारे कोर्सेज की डिटेल आपको इस प्रोस्पेक्टस में मिल जाएगी। सो अगर आप इसमें नीचे जाएंगे तो आप सभी इन्फॉर्मेशन, सारी एलिजिबिलिटी चेक कर सकते हैं, जो काफ़ी इजी प्रोसीजर है, आप इजीली चेक कर पाएंगे। देन उसके बाद थर्ड है M B A B and F prospectus. इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे इसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ से मिलेगी। इस प्रोग्राम को करने के लिए जो एलिजिबिलिटी यहाँ पर आपको मिलेगी वो काफ़ी टफ क्राइटेरिया है। सो काफ़ी कम ही स्टूडेंट इसमें एनरोल इसमें एडमिशन ले पाते हैं। सो ये सभी एलिजिबिलिटी यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर मिनिमम आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए थ्री ईयर की और फिफ्टी परसेंटेज के साथ। आपने अगर C A I I B examination clear कर रखा है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। और साथ ही साथ आपके यहाँ पर वर्किंग एक्सपीरियंस भी आपसे यहाँ पर मांगा जाता है एटलीस्ट टू ईयर का। तो इन तीनों क्राइटेरिया को आपको कंप्लीट करना होगा, देन तब जाके आप इस प्रोग्राम में एडमिशन ले पाएंगे। फ़ीस यहाँ पर इसकी अट्ठावन हज़ार रुपये है, जो पहले फ़ीस MBA प्रोग्राम की मैंने आपको बताई थी उसी तरीके से इसे पे करना होगा। और साथ ही साथ इसका मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन भी इंग्लिश है और सारी डिटेल्स आपकी सेम है जो बाकी कोर्स में मैंने आपको MBA के कोर्स में बताई थी। सो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। एंड अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है MBA से रिलेटेड तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उस पर जल्द से जल्द रिप्लाई आपको दूंगा। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाली सभी अपडेट इग्नू से रिलेटेड या एजुकेशन से रिलेटेड आपको इस चैनल पर मिलती रहे। देन मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Till then take care and good bye.